भाई लोग जानता हूँ ये वीडियो आपको थोड़ा सा लेट मिल रहा है क्योंकि ये वीडियो पहले शूट हो चुका था, लेकिन कुछ एरर आया और पूरी की पूरी फाइल उड़ गई एंड फिर से मुझे रीशूट करना पड़ा और हाजिर है ये वीडियो आपके लिए। ओके, तो जनवरी में आने वाले माल्स के ट्रेलर्स पे ट्रेलर्स आने शुरू हो चुके हैं। तो आज हम करेंगे दो ट्रेलर्स की बात एक साथ। एक है रोहित शेट्टी के कॉप यूनिवर्स की first and most awaited web series Indian police force का ट्रेलर, तो दूसरा है Tamil sci-fi adventure film Ayalaan का ट्रेलर। Let's begin. अच्छा, जगह जगह पर बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हैं तो इससे यही समझ में आ रहा है कि कोई ना कोई ऐसा बंदा है जो टेररिस्ट है और इंडिया को हेट करता है। I think वो पाकिस्तानी स्लीपर सेल हो सकता है जो इंडिया में रहकर अलग अलग जगह पर ब्लास्ट कर रहा है, खास करके दिल्ली में, और पूरी दिल्ली को बचाने का जिम्मा आया है दिल्ली पुलिस पर। यस, अब की बार दिल्ली पुलिस है भाई, मुंबई पुलिस नहीं। हाँ, वो यूनिफॉर्म देखकर मुझे कहीं ना कहीं पहले से ही पता चल गया था क्योंकि मैंने दिल्ली क्राइम ये सीरीज देखी हुई है और मुझे पता था। ट्रेलर देखने पर यही बात समझ में आ रही है कि बहुत ही बड़ी स्केल में शूट हुई ये सीरीज एंड जहां पर दिख रहे हैं कि बहुत बड़े बड़े लोकेशंस है, डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस है और खास करके ये बात तो नोटिस करने वाले की बड़ी बड़ी कास्ट है। विवेक ओबराय को यहाँ पर बहुत ही बड़ा वाला एंड इंपैक्टफुल रोल दिया गया है, जिसके अंडर काम करता हुआ दिखाया गया है सिद्धार्थ मतलब कबीर मलिक को एंड शिल्पा शेट्टी को, जो सुपर से ऊपर के सिवाय कोई डायलॉग बोलती नहीं थी, लेकिन इसमें इतना ज्यादा मुंह खोल रही है कि थोड़ा सा I think वो ये बोलने की कोशिश कर रही है कि मेरे पति को ऐसा वैसा बोला तो धोप दूंगे ना उसको। एंड एंड शिल्पा इसमें बहुत सारे एक्शंस भी करते हुए नजर आ रही, which is looking quite good. अब समझ में आया शिल्पा का इतने सालों से योगा करने का राज। ये दिन देखना था हमको एक्शन करते हुए मार था, लेकिन इसमें ट्रेलर बड़ा रखने के बावजूद भी विलन का चेहरा रिवील नहीं किया, वो बढ़िया बात लगी मुझे। एंड फैंस प्रेडिक्ट कर रहे कहीं वो अर्जुन कपूर तो नहीं। अगर ऐसा हो तो कहीं ना कहीं मान के चल सकते कि ये सिंघम थ्री से कनेक्टेड हो सकती है, क्योंकि इसमें भी टेररिस्ट वैसे दिखाए गए जैसे सूर्यवंशी में दिखाए गए थे। सूर्यवंशी का जो एंड वाला सीन था उससे अगर जोड़कर सिंघम, सूर्यवंशी एंड सिम्बा को भी ऐसे कैमियो के साथ अगर जोड़ेंगे ना तो भाई फुल टू पैसा वसूल हो जाएगी फिल्म सीरीज। ये ट्रेलर मुझे थोड़ा सा डार्कर फील हुआ, शायद रोहित शेट्टी सर इसमें अपनी गलती सुधार रहे कि उन्होंने सर्कस को थोड़ा सा ज्यादा ही कलरफुल बना दिया था। Okay, waiting for this series 19 Jan को आ रही है अमेजन प्राइम पर। वहीं अगर ऐलान के ट्रेलर की अगर बात करें तो सबसे पहले मुझे डिसअपॉइंट ये चीज करते हैं कि हिंदी में अपना ट्रेलर क्यों नहीं रिलीज करते। क्या हिंदी ऑडियंस तुम लोग के लिए मैटर नहीं करती है तो काहे नहीं रिलीज करते हो बे हिंदी ट्रेलर। एनीवेज, मैंने ऐलान का ट्रेलर देखा जो मावीरन फेम शिवा कार्तिकेयन की मूवी है, जिसमें रकुल प्रीत सिंह भी उनके साथ नजर आने वाली है, साथ में ईशा कोप्पिकर एंड शरद केलकर भी है, जो कि एक कल्प्रिट यानी विलन का काम करेंगे। देखो, ये पिक्चर तमिल साइफाई एडवेंचर होने वाली है, जिसमें बताया जा रहा है कि 4500 सिर्फ वीएफएक्स शॉट लिए गए हैं लाइक बाहुबली एंड ब्रह्मास्त्रा। बोले तो ये फुल्ली विजुअली स्टनिंग होने वाली है, जो ट्रेलर से काफी हद तक लगता भी है, लेकिन मेरे को एक चीज इसमें गड़बड़ लग रही है, वो है कहीं कहीं पर वीएफएक्स है ना थोड़ा सा हल्का फुल्का लग रहा है, लाइक वो एनिमल वाला शॉट या फिर वो हेलीकॉप्टर वाला शॉट एंड वो यूएफओ वाला शॉट जहां पर दिखाया गया है एलियन वर्ल्ड। बट वीएफएक्स को अगर जाने दे तो स्टोरी में तो दम लग रहा है बॉस, क्योंकि मावीरन मैंने देखी है और ये बंदा डिसअपॉइंट नहीं कर सकता ऐसा फील हो रहा है। लेकिन काफी हद तक कोई मिल गया की याद दिला रहा है, बस ये सस्ता कोई मिल गया ना हो। जैसे कोई मिल गया में दिखाया गया था कि कैसे यूएफओ अपनी अर्थ पर आता है एंड उसमें से अपना वाला जादू यहीं पर छूट जाता है धरती पर, एंड वो मिलता है रोहित को। रोहित पहले ऐसा फुसकी बम होता है, बाद में उसके मिलने के बाद वो थोड़ा सा एटम बम हो जाता है। इसकी भी लगभग सेम स्टोरी है। हीरो पर एक टास्क आता है, उसको अपने घर छोड़ना है, यानी यूएफओ में बिठाकर बाय बाय करना है। लेकिन कुछ ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट है जो इसकी शक्तियों का गलत इस्तेमाल करना चाहते हैं। वो साइंटिस्ट है शरद केलकर, जहां पर कोई मिल गया में प्रोस्थेटिक का जादू का इस्तेमाल किया गया था और यहाँ पर पूरा वीएफएक्स एंड सीजीआई मेड है एंड इसको वॉइस दी है एक्टर सिद्धार्थ ने। वहीं हर एक फ्रेंड कमीना होता है और ट्रेलर में दिख रहा है कि कैसे लोग उसको एलियन बुला रहे हैं, वही एलियन उसको अपनी शक्ति से मतलब हीरो को हेल्प कर रहा है, मतलब वो कहीं ना कहीं खुद की हेल्प कर रहा है पहुंचने के लिए अपने प्लेनेट। बीजीएम भी इसका क्वाइट गुड है क्योंकि ए आर रहमान सर है, लेकिन ये मेरे को इनका थर्ड क्लास डिसीजन लगता है क्योंकि पोंगल पोंगल करते करते बारह जनवरी को ये भी नहीं दिख रहे कि मोस्ट अवेटेड हनुमान आने वाली है, तो इसके सामने ये कैसे टिकेगी यार, पता नहीं। एंड इस मूवी का Ayalaan नाम क्यों रखा गया है, क्या वो लोग एलियन को Ayalaan बोलते हैं तमिल में? मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा। Okay then let's hope for the best. दोनों मेरे को क्वाइट इंप्रेसिव लग रही है। हनुमान भी देखेंगे, ये भी देखेंगे, वो भी देखेंगे। बहुत सारी मूवीज का हमारी इसमें REVIEW भी आएगा चैनल पर, प्लीज सब्सक्राइब करना अगर हमारी वीडियो पसंद आते है तो। मिलता है अगली वीडियो में, मैं हूं अजय कुमार, बाय।